नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष कुमार एक बार फिर से Tathagat IAS Academy में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, इन दिनों यूपी police भर्ती की परीक्षाएं चल रही हैं, तो उसी सिलसिले में हम आज एक बार फिर से आपके लिए कुछ नए पॉइंट लेकर के आए हैं। यहां पर अब जो क्वेश्चन नंबर वन है वो है motor neuron disease. Motor neuron disease जागरूकता, देखभाल और प्रबंधन पर तीसरा वार्षिक सम्मेलन निमहंस बेंगलुरु में शुरू किया गया था। तो अगर प्रश्न आ जाता है कि मोटर न्यूरॉन डिजीज जागरूकता, देखभाल और प्रबंधन पर तीसरा वार्षिक सम्मेलन है वो कहां आयोजित किया गया था या किया गया है, तो उसका जवाब है निमहंस बेंगलुरु में। निमहंस बेंगलुरु में इसे आयोजित किया गया था। अब बात यह है कि आखिर ये मोटर न्यूरॉन डिजीज है क्या? ये डिजीज डिमेंशिया की तरीके से है, जैसे डिमेंशिया यानी कि भूलने की बीमारी होती है। ये बीमारी अचानक से नहीं आती है, ये बीमारी धीरे धीरे करके बढ़ती है। अगर हम शुरुआती तौर पे देखें तो शुरुआती दौर में ये सिजोफ्रेनिया की तरह होती है, यानी कि इंसान कोई भी चीज रख के भूल गया, जैसे चाबी रख के भूल गया या ब्रश कर लिया है उसने लेकिन फिर भी उसे याद है अभी उसने कुल्ला नहीं किया हुआ है, या उसने लॉक कहीं लगाना है तो लॉक लगा दिया लेकिन उसे अभी याद नहीं आया कि लॉक लगाया, वो दोबारा देखने जाएगा। उसके बाद में हम लोग देखते हैं कि सबसे पहले यहाँ पर जो बीमारी आती है उसको सिजोफ्रेनिया घेरती है। उसके बाद में हम लोग अल्जाइमर देखते हैं, ये करीब 60 प्लस पे होती है, जिसे हम लोग सठियाने की बीमारी कहते हैं। और फिर जो तीसरी स्टेज है या जो तृतीय स्टेज जो बोली जाती है, तीसरी अवस्था है, वो डिमेंशिया यानी कि मोटर न्यूरॉन डिजीज है। इसमें इंसान चीज़ों को भूल जाता है और कभी-कभी उसे चीज़ें याद भी आ जाती है लेकिन मैक्सिमम वो भूल जाता है। तो भूलने की ये जो बीमारी है उसे हम लोग डिमेंशिया कहते हैं। उसी तरीके से जो बीमारी है मोटर न्यूरॉन, तो इसकी जो जागरूकता के लिए और उसके प्रबंधन के लिए तीसरा वार्षिक सम्मेलन कहां शुरू हुआ था? बेंगलुरु में किया गया है। अब जो दूसरा सवाल है हमारा, किस राज्य ने स्कूली पाठ्यक्रम में, किस राज्य ने स्कूली पाठ्यक्रम में आपातकाल पर एक अध्याय को शामिल किया है? आपातकाल मतलब वही इमरजेंसी। इस इमरजेंसी को तत्कालीन प्रधानमंत्री मिसेस इंदिरा गांधी ने लगाया था। ये 75 से 77 के बीच में लगी थी, यानी 1975 टू 77 ये रही थी, आपातकाल देश के अंदर रहा था। तो इस प्रकार से ये आपातकाल का जो घटनाक्रम था, उस पूरे घटनाक्रम को मध्य प्रदेश की सरकार ने अपने यहां पर स्कूलों में एक पाठ्यक्रम के तौर पर इसको प्रस्तुत किया है। उसी तरीके से अगला प्रश्न है, प्रश्न है सलीहुंडम बौद्ध विरासत। सलीहुंडम बौद्ध विरासत ये एक नवीन खोज है। तो सलीहुंडम बौद्ध विरासत को किस राज्य में खोजा गया है? तो सलीहुंडम की जो बौद्ध विरासत है ये आपको अगर देखें तो ये आंध्र प्रदेश में खोजी गई। कहां खोजी गई है? आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में बहुत सारे बौद्ध धार्मिक केंद्र हैं, आंध्र प्रदेश में भी हैं, तमिलनाडु हैं, कर्नाटक में भी हैं। लेकिन अगर यहाँ पर हम लोग देखें कि सलीहुंडम की बौद्ध विरासत कहाँ खोजी गई है, तो वो आंध्र प्रदेश में खोजी गई है। यहाँ पर चैत्य, विहार और विभिन्न प्रकार के जो श्रमणों के आवास थे उनको यहाँ पर बनाया गया है। उसी तरीके से जो चौथा क्वेश्चन है, किस एनजीओ ने, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, किस एनजीओ ने राष्ट्रव्यापी अभियान, किस एनजीओ ने राष्ट्रव्यापी अभियान पूरी पढ़ाई देश की भलाई, पूरी पढ़ाई देश की भलाई शुरू किया? तो ये शुरू करने वाला एनजीओ था बाल अधिकार और आप। एनजीओ का नाम है बाल अधिकार और आप। तो इस तरीके से ये एनजीओ है बाल अधिकार और आप, इन्होंने राष्ट्रव्यापी एक अभियान छेड़ा है। अभियान का नाम है पूरी पढ़ाई देश की भलाई। वहीं अगला फिर से ये प्रश्न है कि प्राचीन शहर तामलुक, प्राचीन शहर तामलुक पश्चिम बंगाल में स्थित है, यानी कहां स्थित है ये? पश्चिम बंगाल में स्थित है। तो आज जिसे हम लोग तामलुक के नाम से जानते हैं, प्राचीन काल में इसी तामलुक को हम ताम्रलिप्ति के नाम से जानते थे, जो नंद वंश के शासक, जो मौर्य वंश के शासकों के लिए एक बहुत बड़ा एक व्यापारिक बंदरगाह हुआ करता था। यहां से विभिन्न प्रकार के मसालों का, हाथी दांत का, मलमल का व्यापार विदेशों को किया जाता था और विदेशों का जो माल था वो इस तट पर आकर के उतरता था और यहीं पर इसी बंदरगाह से होकर के मौर्यों के और नंद वंश के शासकों का जो माल था वो मगध साम्राज्य तक पहुंचाया जाता था। लेकिन प्रारंभिक तौर पे अगर हम लोग देखते हैं तो जो बंगाल का ये जो क्षेत्र है, गौड़ का ये जो क्षेत्र है, इस पर कभी कलिंग के शासकों का कब्जा माना जाता है तो कभी मौर्यों का भी इस पर कब्जा माना जाता था। तो जो तामलुक जो शहर है वो पश्चिम बंगाल में स्थित है, जहां पर चंद्रकेतुगढ़ के अवशेष मिले हैं। तो यहां पर किस सभ्यता के अवशेष मिले हैं? चंद्रकेतुगढ़ की सभ्यता के अवशेष मिले हैं। अब ये जो चंद्रकेतु सभ्यता के जो अवशेष की बात की जाए तो चंद्रकेतु की जो सभ्यता है, ये सभ्यता एएसआई के अनुसार, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अनुसार, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के अनुसार ये शुंग वंश से जुड़ी हुई है। यानी कि यहां पर मिट्टी के टैबलेट्स, मिट्टी की मूर्तियां, मिट्टी के खिलौने और ऑब्जेक्ट, बर्तनों पर एक बेहतरीन उन पर कलाकारी हो रही है। ये सारा का सारा जो चंद्रकेतु में पाया गया है, ये वैज्ञानिकों के अनुसार आ, कुछ अलग तथ्य हो सकते हैं, लेकिन फिर भी अगर हम लोग बात करें, अगर हम पुरातत्व विभाग की, तो वो इस सभ्यता को बाकायदा किससे जोड़ के देखते हैं? वो जोड़ करके देखते हैं शुंग वंश से। आज अगर हम लोग देखें तो ये जो शहर है तामलुक, ये पान और सुपारी के व्यापार के लिए जाना जाता है। किसके लिए जाना जाता है बेटा? पान और सुपारी के लिए। वहीं अगला हमारा जो पॉइंट है वो है जेवलिन मानव portal anti tank guided missile. Javelin, javelin माने क्या होता है? भाला।
जेवलिन थ्रो, हमारे यहाँ के जो चोपड़ा साहब हैं वो जीत करके आए पुरस्कार। तो जेवलिन मानव portable anti tank guided missile, ये एक मिसाइल है जेवलिन नाम की, जिसका निर्माण भारत अमेरिका मिलकर कर रहे हैं। यानी भारत और अमेरिका इस मिसाइल को, यानी मानव पोर्टेबल एंटी टैंक गाइडेड जो मिसाइल है, इसे भारत और अमेरिका मिलकर के तैयार कर रहे हैं, मिलकर के ही इसे बना रहे हैं। अगला हमारा जो प्रश्न है वो है केंद्रीय योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा अनुसंधान परिषद। केंद्रीय योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा अनुसंधान परिषद ने यहां पर अब देखें कि सव्यासा के सहयोग से S V Y A S A, S V Y A S A SVYASA के सहयोग से अंतरिक्ष के लिए योग पर एक सम्मेलन बेंगलुरु में बुलाया था। तो केंद्रीय योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा अनुसंधान परिषद है, उसने सव्यासा के सहयोग से अंतरिक्ष के लिए योग, कहां के लिए योग? अंतरिक्ष के लिए योग, जो इनकी थीम थी अंतरिक्ष के लिए योग पर एक सम्मेलन कहां बुलाया था? बेंगलुरु में बुलाया था। कहां बुलाया था? बेंगलुरु में बुलाया था। वहीं अगला हमारा जो प्रश्न है वो है विश्व सिकल सेल दिवस। क्या? विश्व सिकल सेल दिवस कब मनाया जाता है बेटा? 19 जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 19 जून को मनाया जाता है। विश्व सिकल सेल दिवस 19 जून को मनाया जाता है। वहीं 2024, ये जो हमारा 2024 चल रहा है, उसमें सिकल सेल दिवस का आखिर थीम क्या था या उसके विषय क्या था? तो 2024 का विषय था प्रगति के माध्यम से आशा। क्या था? प्रगति के माध्यम से आशा। तो सिकल सेल के लिए मैं आपको बता दूं कि इसमें आरबीसी कम हो जाती है, एनीमिया का शिकार हो जाता है व्यक्ति। और दूसरी बात यह कि ये बीमारी कई मामलों में हम देखते हैं कि वो आनुवांशिक बीमारी की तरीके से भी हमको देखने के लिए मिलती है। तो ये आनुवांशिक बीमारी भी हो सकती है, इसमें खून की कमी हो जाती है और इसमें आरबीसी की जो कमी है वो तो है ही है। तो इस प्रकार से ये जो आ, लोगों को अवेयर करना है, लोगों में जागरूकता पैदा करना है, इसलिए ये कार्यक्रम इन्होंने शुरू किया था। तो विश्व सिकल सेल दिवस 19 जून 2024 का जो विषय है वो है प्रगति के माध्यम से आशा। ठीक है, वहीं अब हम अगले पॉइंट पर आते हैं, कृषि सखी अभिसरण कार्यक्रम। कौन सा कार्यक्रम? कृषि सखी अभिसरण कार्यक्रम। तो कृषि सखी है तो नो डाउट ये कृषि मंत्रालय से भी जुड़ा हुआ है। तो कृषि मंत्रालय के साथ इसको जोड़ करके देखा जा रहा है और उसी का ये एक प्रोग्राम है। कृषि मंत्रालय ने भारतीय ग्रामीण विकास मंत्रालय, भारतीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के सहयोग से इस कार्यक्रम को जन-जन तक पहुंचाने का काम शुरू किया है और उन्होंने ग्रामीण विकास मंत्रालय के साथ हस्ताक्षर करके बाकायदा इसको लोगों तक पहुंचाने में एक महती भूमिका निभाने का काम किया है, क्योंकि ग्रामीण विकास मंत्रालय गांव से जुड़ा हुआ है, गांव की सभ्यता, गांव की संस्कृति और गांव के लोगों तक ये अपनी दखल रखता है या पैठ रखता है। उसी तरीके से अगला जो हमारा पॉइंट है, स्टारशिप अंतरिक्ष यान। कौन सा यान? स्टारशिप अंतरिक्ष यान। या तो एग्जाम में स्टारशिप अंतरिक्ष यान किस देश का है, किसने बनाया, यह प्रश्न आ सकता है, या यह भी आ सकता है कि super heavy lift space vehicle, क्या super heavy lift space vehicle, या तो आप super heavy lift space vehicle इसे कहें या फिर इसे आप स्टारशिप अंतरिक्ष यान भी कह सकते हैं। इसका निर्माता यानी इसे बनाने वाली जो कंपनी है वो है अमेरिका की स्पेस एक्स। किसने बनाया ये? अमेरिका की स्पेस एक्स कंपनी ने इसे बनाया है। केंद्र सरकार की नई पेंशन योजना यानी कि यूपीएस अर्थात यूनिफाइड पेंशन स्कीम को लागू करने वाला देश का पहला राज्य, यानी कि जो यूपीएस है, अभी जो नई नई आपने सुना होगा पेंशन योजना शुरू की है केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए, तो इस यूपीएस यानी अर्थात यूनिफाइड पेंशन स्कीम को लागू करने वाला देश का पहला राज्य महाराष्ट्र है। तो पहला राज्य कौन सा बन गया है? महाराष्ट्र बन गया है। वहां के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने इस योजना को लागू करने का निर्णय लिया है। वहां अभी इलेक्शन भी आने वाले हैं, उस इलेक्शन से पहले ही वो इस योजना को शुरू करने जा रहे हैं और अभी उत्तर प्रदेश में भी इस योजना को शुरू करने के लिए कार्य प्रगति पर चल रहा है। अगला हमारा है जो प्रश्न, नेचर अफ्रीका पहल। क्या नेचर अफ्रीका पहल किस संगठन से संबंधित है, यानी कि वो किस संगठन से संबंधित है? तो वो बेटा संबंधित है यूरोपीय संगठन से, संघ से। यूरोपीय संघ जो है उससे संबंध संबंधित है, यानी कि जो यूरोपियन यूनियन है उससे ये संबंधित है नेचर अफ्रीका पहल। ये जो संघ, जो यूरोपीय संघ है, ये वहां पर रोजगार देखता है, रोजगार के कामों को देखता है, शिक्षा के कामों को देखता है, संस्कृति के प्रसार के कामों को देखता है और वहां पर लोगों को आसानी से भोजन सुलभ हो सके ऐसे कामों को भी यूरोपीय संघ नेचर अफ्रीका पहल के तहत ये सब वहां पर काम देखते हैं। अगला है इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय की तरफ से आयोजित एआई की नैतिकता पर राष्ट्रीय हितधारक कार्यशाला की मेजबानी भारत ने यूनेस्को के सहयोग से की थी। तो यहां पर आप देखिए कि जो इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय की तरफ से आयोजित की गई है एआई की एक नैतिकता पर राष्ट्रीय हितधारक कार्यशाला, राष्ट्रीय हित धारक कार्यशाला, राष्ट्रीय हितधारक कार्यशाला, इसकी मेजबानी किसने की है बेटा? तो इसकी मेजबानी यूनेस्को ने, भारत ने की है और यूनेस्को की मदद से की है। तो भारत इसका मेजबान रहा है और उसने यूनेस्को की मदद से इसको संचालित किया है। उसी प्रकार H five N two virus, क्या चीज? H five N two virus, ये एक बर्ड फ्लू से जुड़ा हुआ है और इसके बारे में कहा जाता है कि टी जो एच फाइव एन टू जो वायरस है वो बर्ड फ्लू, बर्ड फ्लू यानी कि जो हमारे पक्षियों में फ्लू लगता है उससे जुड़ा हुआ ये एच फाइव एन टू वायरस है, बर्ड फ्लू से जुड़ा हुआ है। उसी तरह टी कोरोना बोरेलिस क्या है? टी कोरोना बोरेलिस क्या है? तो टी कोरोना बोरेलिस तारा है। क्या है ये? तारा है। आसमान अंतरिक्ष में एक तारा है। इस तारे के बारे में कहा जाता है कि ये तीन हजार प्रकाश वर्ष दूर है। तो कितना दूर है पृथ्वी से ये? तीन हजार प्रकाश वर्ष दूर है और अस्सी साल बाद ये चमकता है। क्या करता है ये? अस्सी साल बाद चमकता है। उसी प्रकार है गुडलेप्पा हल्लीकेरी पुरस्कार दो हजार चौबीस। गुडलेप्पा हल्लीकेरी पुरस्कार दो हजार चौबीस किसे प्रदान किया गया है? तो गुडलेप्पा हल्लीकेरी पुरस्कार दो हज़ार चौबीस सिद्धलिंगम पट्टान शेट्टी को, सिद्धलिंगम पट्टान शेट्टी को प्रदान किया गया है। अभी किस लिए प्रदान किया गया है? तो वो कवि हैं, नाटककार हैं, यानी कि वो लेखक हैं, तो लेखन के क्षेत्र में ये पुरस्कार उन्हें प्रदान किया गया है। उसी तरीके से अगला हमारा जो क्वेश्चन है, वो आक्रामकता के शिकार मासूम बच्चों का, आक्रामकता के शिकार मासूम बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है बेटा? तो वो मनाया जाता है चार जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? चार जून को मनाया जाता है आक्रामकता के शिकार मासूम बच्चे। तो आक्रामकता तो सभी जगह, कहीं पर राजनीतिक तौर पर है, कहीं सामाजिक तौर पर है, कहीं जातीय तौर पर है, कहीं धार्मिक तौर पर है, और आधी दुनिया तो अभी युद्ध से ही जूझ रही है। या मिडिल ईस्ट को ले लें, यूरोप में भी कई ऐसी जो घटनाएं वो बन रही हैं, और एशिया के अंदर भी हालात कुछ ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। और अफ्रीका में तो हम जानते ही हैं कबायली जो कबीले हैं, या बोको हरम है, या कीनिया या तंजानिया, या ये जो जितने भी अफ्रीकी जो कई कंट्रीज़ हैं, देश हैं, वहाँ भी स्थिति कुछ खास अच्छी नहीं है। तो इन सभी जगहों पे दुनिया के बहुत सारे बच्चे इस तरीके के आक्रामकता के शिकार हैं। तो ऐसे आक्रामकता के शिकार बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? चार जून को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, विश्व सूचना समाज शिखर सम्मेलन कहां आयोजित किया गया? तो वो जेनेवा में आयोजित किया गया था। कहां? विश्व सूचना समाज शिखर ये आयोजित किया गया था जेनेवा के अंदर। उसी तरह भारत ने मानवीय सहायता के तौर पर, भारत ने मानवीय सहायता के तौर पर नब्बे टन चिकित्सा आपूर्ति, कितनी? नब्बे टन चिकित्सा आपूर्ति खेप किस देश को दी है बेटा? तो वो दी है क्यूबा को। किसको भेजी है? क्यूबा को। तो क्यूबा को ये इन्होंने भेजी है नब्बे टन की रसद सामग्री, और उसके साथ साथ इन्होंने चिकित्सा आपूर्ति की खेप भी यहां पर पहुंचाई है। तो नब्बे टन चिकित्सा आपूर्ति क्यूबा को भेजी गई है।
उसी तरीके से हुलोंगापार गिब्बन अभ्यारण्य, हुलोंगापार गिब्बन अभ्यारण्य असम में स्थित है। कहां पर स्थित है? असम में स्थित है। मैं एक बार रिपीट करूंगा, हुलोंगापार गिब्बन अभ्यारण्य असम में स्थित है। तो यहां पर एशियाटिक गिब्बन बंदर पाए जाते हैं और गिब्बन बंदरों को जंगल पार करने के लिए, क्योंकि जंगल के बीच से आ, सड़क और रेल मार्ग भी निकाले गए हैं, तो उन रेल मार्गों को पार करने के लिए एशियाटिक गिब्बन बंदर के लिए वहां सरकार ने पुल बनाए हैं। क्या बनाए वहां पर? पुल बनाए हुए हैं ताकि ये गिब्बन बंदर बिना किसी हानि, बिना किसी नुकसान, शारीरिक नुकसान के एक जगह से दूसरी जगह पर अपना आना जाना सुगमता से कर सकें। उसी तरीके से अगला है प्रश्न, भारतीय प्रवासियों के ऐतिहासिक दस्तावेजों को संग्रहित करने के लिए पहली परियोजना ओमान में शुरू की गई। तो जितने भी हमारे प्रवासी भारतीय हैं, कई जगहों पर हैं, घाना में हैं, अमेरिका में हैं, कनाडा में हैं, यूरोप में हैं, एशिया में हैं, रशिया में हैं, मिडिल ईस्ट के कई और देशों में हैं, अफ्रीका में भी रह रहे हैं। तो इस प्रकार से जो प्रवासी, जो भारतीय प्रवासी हैं, उनके ऐतिहासिक दस्तावेज, जैसे कि उनसे जुड़े हुए कोई चिट्ठियां, खत, या उनसे जुड़े हुई कोई फाइलें हैं, या उनसे जुड़े हुए कुछ ऐतिहासिक साक्ष्य हैं, उन सबको वहां उन देशों में संग्रहित करने के लिए पहली परियोजना भारत सरकार ने कहां बेटा शुरू की है? ओमान में। कहां शुरू की है? ओमान देश में शुरू की गई है। उसी तरीके से अगला है L V M three, L V M three, L V M three क्या है? तो L V M three ISRO का एक प्रक्षेपण यान है। क्या है L M V three? L M V three ISRO का प्रक्षेपण यान है ये। उसी तरीके से अगला हमारा और देखिए 2024, 2024 के एशियाई जिम्नास्टिक चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय जिम्नास्ट वो थे दीपा कर्माकर। तो दीपा कर्माकर के बारे में माना, माना जाता है कि उन्होंने ये 2024 के अंदर एशियाई जिम्नास्टिक चैंपियनशिप में उन्होंने स्वर्ण पदक जीतने वाली वो पहली भारतीय थी। कौन? दीपा कर्माकर। तो इस तरीके से ये जो दीपा कर्माकर हैं, इन्होंने 2024 के एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीता था।